यूपी के पेली भीत में खाकी का माखोल उडाते हुए पुरानी रंजिश को लेकर कोतवाली और चोकी से चंद कदमों की दूरी पर पहले तो फाइरिंग हुई और बाद में धारदार हत्यारों से लैस दबंगों ने घंटों मार पीट कर दहशत कायम कर दी उधर स्पी के आदेश पर 13 नामजद और 20 अग्यात आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है लेकिन आरोपी अभी भी गिरफ्त से दूर है दरसल सेमरा मौ इलाके के बारीक बुझिया गाउं का अवतार सिंग समेत कई लोग शादी समारों से लोट रहे थे आरोप है कि पूरनपुर आसाम चोराहा पर पूरुप्रधान चेन्नाई सिंग ने अपने समर्थकों के साथ धारदार हतियार से अवैद तमंचा लेकर हमला कर दिया जिसके बाद बीच चोराहा पर कई राउंड फाइरिंग की और धारदार हतियारों से कई लोगों को लव उलुहान कर दिया बीच हाइवे पर घंटों खूनी तांडव चलता रहा लेकिन पुलिस को भनक तक नहीं लगी वहीं स्पी अतुल शर्मा ने बताया कि माधो तांड़ा इलाके में बारात आई थी कुछ लोग बारात से घर वापस लोट रहे थे तभी पूरन पुर आसाम च खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है जल्द ही आरोपियों की गिरफतारी की जाएगी अबतार सिंग बद्दू सिंग गणदीश सिंग सोंग सिंग संचिर सिंग हरविंदर सिंग और सार अभयात पुछ अभयात लोगते से लिए थाना बरखेडा चेत्र में आज की घटना है जिसमें की एक मोटर साइकल पर सवार मा और बेटे की एक डंपर से टकरागर जो है गज़ा है जिसमें दोनों की मौके पर बित्ती हो गए जोनों शबों को पंचाज नामा भर कर पोस्माटम गली बहज दिया गया है और मौके बशान्ती वस्ता बनाई बनी होई है आगे कि हम लोग इसमें डंपर जो है वह हमने बलें इसमें पकड लिया है और आगे जुब